व्यूट्व यूट्व चैनल विट निहां है आज से हम तेरीडोफाइटा का अध्याइप करने से पहले हम थोड़ा से जान देते हैं कि प्लांट्स कितने प्रकार होते हैं क्योंकि हम फंजाइ भी पढ़ चुके अब टेरीडोफाइटा पढ़ रहे हैं उसके बाद क्या है जिमनो इस्पंप पढ़ना है फिर जियो इस्पंप पढ़ना है तो आईए देखते हैं कि यह सभी प्लांट जो है आपस में इक दूसरे से अलग कैसे हैं क्यों इनको अलग-अलग क्लास में रखा गया है तो देखे 1883 में एकलर नामग विज्यानिक ने सबसे पहले प्लांट को दो भागों बाटा क्रिप्टोगैमी और फैनरोगैमी क्रिप्टोगैमी का मतलब क्या होता है आपुस्पो भिद और फैनरोगैमी का क्या मतलब होता है पुस्पो भिद यानि अब पुस्प भीद मतलब ऐसे प्लांट जिन में पुस्प और सीड नहीं बनते हैं और फैंडरो गैमी का मतलब होता है कि ऐसे प्लांट जिसमें पुस्प और सीड बनते हैं तो इस लिए क्रिप्ट्व गैंङ को हम एक नाम से जानते हैं कि प्लांट विदड सीड यह एसा है जिर में सीड नहीं हो जी और इसको हम क्या क्या करेंगे प्लांट हेविंग सीड हाइओ धर में लिम्सक्त बनता है प्लांट हेविंग, चीड अब देखिए इधाल विजारों सीड कुटे तीन भागों बाहते हैं सीड नहीं बनते थेलोफब्रburgh चीड़ों ओर रोड़ा होती है यादि रूट स्टेम लीफ में नहीं बंती होती हूः आना है तो उसका हे फंजाई और इलगी फिर आता है ब्रायोफाइटा ब्रायोफाइटा में हम जानते हैं कि दोनों तरह के प्लांट आते हैं एक तो थैलवाइड प्लांट भी आते हैं और साथी साथ कुछ ऐसे प्लांट आते हैं जो फोली ओज होते हैं यानि उसमें लीफ और स्टेम पाए जाता है इसक प्लांट यहां पर क्या होता था कि गैमिटो फाइटा दोमिनेट होता था और इस पूरो फाइटा यहां बनता ही नहीं था हम केवल इस पूरो फाइटा यहां जाइगोर्ट को ही हम क्या मान लेते थे इस पूरो फाइट मान लेते थे यहां क्या होगा यहां हमने देखा था कि गैमिटो फाइट भी बनेगा और इस पूरो फाइट भी बनेगा यानि यहां पर क्या होंगे गैमिटोफाइट और इस्पोरोफाइट दोनों होंगे रायोफाइट में क्या होंगे गैमिटोफाइट भी होगा और क्या होगा इस्पोरोफाइट भी होगा अब उसकी बाद हम अगर टेरिडोफाइटा का देखें तो टेरिडोफाइटा क्या होते हैं ब्रायोफाइटा से ज़्यादा एडवांस होती है इसमें क्या होता है गैमिटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों ही क्या होते हैं इंडिपेंडेंट होते हैं दोनों में से कोई भी किसी पर डिपेंड नहीं होता है दोनों के यह अंदर प्लोफिल बाया जाता है दोनों भी अपना भोजन बना लेते हैं और एक अंतर हम देखिए कि यहां पर इस स्पोरोफाय। प्लांट में वो हम अगर कहेंगे तो कहेंगे फ्लांट बॉडी जो गय मिटो फितिक होती में लेकिन जय consist though वर उब्लान्यूवारिकंटle ृरे शहаяं जांसा, दस्राली पांसा, तरिकर चुल को सबोड़े समषा से कि जैसे ब्रायोफाइटा में होता था कि इस्पोरोफाइट जो है वो गैमिटोफाइट पर डिपेंड था अब जिमनोई स्पर्म और एंज्वी स्पर्म में क्या होगा कि यह जो गैमिटोफाइट है यह इस्पोरोफाइट पर डिपेंड हो जाएगा क्या होता है कि यह गमेटो फाइट जो है वो खुद का नरीस्मेंट नहीं कर सकता है यह नरिस्मेंट कहां से लेगा इस पोरो फाइट से लेगा यह बनेगा किस पे इस पोरो फाइट के उपर बनेगा यानि यह बने किस समय के लिए होगा without chlorophyll होगा इस पोरोफायट के ऊपर बनाई का वे चैख होगा जो इसक जाथ होगा तो ऑफिछ के सभी सबस्ते होते सब्सक्राप देख रहे हैं कि लेक्रधर में सबाई यहां जो सीड बनते हैं और यहां जो सीड बनते हैं और यहां सीड फल के अंदर नहीं होते हैं तो यहां जो होते हैं वो सीड जो होते हैं वो सीड बनते हैं और यहां पर क्या होंगे सीड फूट की अंदर नहीं होंगे जो सीड नोट कवर्ड बाइ फूट ऑगे जो बनते हैं जो बनते हैं यहां पर कर दाए नहीं पर जाता हैं इसलिए यहां फलका निवाल नहीं होता हैं लेकिन जो अन्दाश्य जबकि यहां बीजांट और अंडा से दोनों पाए जाते हैं इसलिए यहां सीड और फ्रूट दोनों बनते हैं तो आई होप यह सभी क्लास में क्या अंतर है आपको समझ में आज़ा होगा तो ही समझाने का इसलिए मत समझाए होने आपको कि जो हम तेरीडो फाइटा पड़ की नाम दीया है वैसकुलर क्रिप्टो गैमर्स क्यों होते तो अभी तेख अब हम ने gelecek था था तो अब्राइए में ब्राइवफाइटा पाया था कि पर बंदल नहीं पाए जाते है यहां पर वैसकुलर बंदल से मतलब है कि जाइलम और फ्लोयं नहीं पाए-जाए गा जoga तेरडोफायटा में क्या होते हैं यहां पर वैसकुलर वप्रम पाया जाएगा इसलिए इसको क्या कहते हैं तो आपको समय में आ विखेर तरडेडोफायटा कब छिंट हुए थे तो यह बतले हैं तो यह होगाना है जो एक पिरियट है इस पीरियद्ट में टेरेडा फाइटा का थोड़ा से introduction और प्लान के बारे में हैं कि प्लान को कितने कटीग्री में बाटा गया है ठीक तो अब तो कि यहां इस कोरो फाइट का होगा। प्लाट बॉडिय को पौट बाल यजए पहते हैं कि यूपिति फॉर्ट भॉडश फिटी फॉर स्थिप बउग उश्टन को रिफिम उन्थी। कि वहां पर इस्टेम और लीफ तो पाया जाता था लेकिन रूट नहीं पाया जाता था तो जादे तर ब्राइफाइट में तो पाया भी नहीं जाता था लीफ और इस्टेम और वहां ब्राइफाइट कैसे होते थे इस्पोरोफिटिक होते थे तीसिरा अंतर देखें हम इसमें तीसरांतर यह होता है कि इस्पोरोफाइट जैसे कि हमने देखा थे ब्रायफाइट अमें वो गैमिटोफाइट पेडि पेंथ था लेकिन यहां पर नहिं will तो यहां पर आप लिखेंगे ढरीकजने ब्लक्ट इसके बात फूरो Communist सपाइब रहे तो आप वहालुल फै Tom a और यह लुग इसका पूर्ध का भूजन बना लेगा इसका अफ्रल्ड का शाम करें시면 बना रहे हैं कम आ एक्सलोन अपले लिख क्या कह दो आप टोछी के वहुत्डक की लिख दम आरे म situations आप कि यहां पर डिपेंड नहीं है इसका मत्तब यह है कि इसके अंदर कुलरोफिल पाया जा रहा है और प्रकास अंसेसर द्वारा यह अपना भूजन बना लेका और देखतेंगे इसमें जैसे कि ब्रका अब गएक प्लेसेश प्लेसे तो एसे यह भी क्या होगा कि मुश्ट अब से अब्लेसेश पहाग शक चाहले जाएगा एक्वेटिक का यापल आपको याद रखना है एक्वेटिक का यापल आपको याद दोना चाहिए मासिलिया, एजोला, साल्वीनिया और आईसो सीट सालवीनिया और आइसोल सीट तो यह चार जांपल आपको याद रखना है इसकी अलावत कुछ ऐसी होती है जो जीरो फिटिक होती है तो उनका भी आपको याद रखना है कौन जीरो फिटिक है तो जीरो फिटिक में आपको दो याद रखना है एक आपको चार पढ़ना ही है एक आपको इक्वीजिटम पढ़ना है मालसिलीय परना है you इसके अलावा अजकि कैंने लांने walis, इसके उककी कने अदिन ने कि दोते़ों करांई रोट, इसके छणतनी है, गिला है, उसके वहीन करता और इसके तरहिजित सक्तिक करें इसी आदमानी क्रखलता है इसका प्रपलखल एडोंतिसीओविई तो यहां पर भी क्या होता है कि पहले निकलता है लेकिन यह टैप रूट के लिए हो जाता है यह नश्ट हो जाता है फिर mix की निचले भाग से क्या निकलते हैं तो जो रूट कहां से निकलते हैं उसको क्या क zacते हैं तो यहाँ पर प्थैप रूट आप पताएंगे कि छड़ि कह अर४रkn sh decisions होता है लीव के बार करें लीव और लाज भी होते हैं लीप सैसे होते हैं इसकेली भी होते है इसकेली नीप कर देखा जाता है वह जोritesches फयर केशिव का लावा जोते हैं के पाये है य। but नहीं य। न्यु यह सrगे से से नूटरा कसे इसके से एवड कर दो N. थिक अब इसके अगर इस अगर इस इस टे ब्रांश की बात करें तो हमने ब्रायों को थी अगर यह ब्रांच को बढ़ना ब्रांच को थी तो यहां पर डाइक कॉर्टमस ब्रांच में बटा रही हैं जो कि इस में जो का'll बंख जारी हैं फिर आगे चल चकर करें को कि जो yarate नो हसा हरा है यह भी क्या करें कि दो बढ़ जा रहा है इस सी या फिर इस तरीके से इल्टरनेट रूट में निकले एक अधर से एवस्ते से ऐसे दाघंबятно मूनो ओडियल कहेंगे और इसको क्या करेंगे डाइकॉर्टमस कहेंगे कि दूनों का मतलब आपको समझ में आ गया है ब्रांचिंग कैसे होती है मूनो ओडियल और डाइकॉर्टमस अब आई निस्ट पॉंट देखते हैं तो इसका सबसे जो यूनिक फीचर है यह है हमने अभी बताया कि इसमें क्या होते है वैस्कुलर सिस्टम पाए जाता है यानि कि जाइलम और फ्लोयम क्या होंगे इसमें पाए जाएंगे पाए जाएगा वैस्कुलर सिस्टम प्रजेंट लेकिन देखे जाइलम और फ्लोयम के साथ वैस्कुलर सिस्टम में एक और चीज होती है तो एक चीज आपने सुना होगा कि सिकेंडरी ग्रोथ तो पावध्य हम देता है कि परदे सुरु-सुरुम क्या होती है लंबाई में स्ञत्री बढ़ते हैं फिर की समय बार क्या होता है तrang मुटाइ बढ़ते हैं सिकेंडरी ग्रोथ के लिए कि बहुत करें काए जाता है और से के दोदे जौते होती है कैमबिएम की डिसकेfa में नहीं पाए- जाता थिए नहीं पाएजये झाल mikey mr जान्यौ ग्रोथ ठीजरु पतले ही रहेंगे लेकिन अपवाद तो हर जगह रहता है तो तेरीडो फैटा के ऐसे दो प्लांट्स हैं जिन में सेकेंडरी ग्रोथ होता है तो इसका एक्जांपल आपको याद रखना है एक है वोट्राइचिया और एक है आइसो एड़ थिक ये एक्जांपल आपको याद है वोट्राइचिया और आइसो एड़ थिक ये दो एक्जांपल आपको क्या करने है याद रखना है कि इनमें और इनमें के मतार्ण सेकेंडरी ग्रोथ पाया जाता है जाइलम तो जाइलम देखरो कोутता है वह देखा है कि जाल में जाइलय। ग्रोथ यह फिर खहें भालोथ वह देखा है कि जाइलम में जो है चाय प्रकार की कोई सिकाये होती ह Kelly कोन कौन सी कोज़ कान जैला बहुता है यह जाईला पाइबर होता है तो छार पाइज आते हैं कि भी जाईला प्वोस्त भी ते दिरिव प्रस्प्रम में और आजर में ज्किन यहां पर क्या होगा किवल और किवल ट्रेकिट्स पाई आपवात के रूप में तो सभी टेर डोफाइट्स में जाइलनुम की कि यूवल एक कोशिका पाई जादी है जिसको रहा है जायलम किया एक सयुक तोता होता है चार प्रकार के कोशिकाओं से मिलकत की बना होता है तो दो केवड ट्रैकल से जो है वो पाइ जाते हैं लेकिन अपवाद सवरूत कुछ में वेसल भी आजाते हैं तो यांपल याद रखना है तो इसके आप यांपल रखिने तो पाए जाता है तेरिस विटाटा में इसकी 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 अलावा ये टेरेडियम में पाए जाता है तो एक्विलीनम में पाए जाता है एक्विलीनम में इसकी अलावा एक और आपको याद रखना है एक्टीनो टेरिस यहां पर पी क्या होगा साइलेंट होता है तो एक्टीनो टेरिस तो एक्टीनो टेरिस टेरिडियम और टेरिस इन तीनो में पाए जाता है अगर इस प्रसीज का नाम याद नम पाए तो कोई बात नहीं ऐसे याद के लिए टेरिस टेरिस टेरिडियम और एक्टीनो टेरिस थिर तीनो का नाम कहा है मिलता है अब उसी तर तो अगर फ्लोय्म में भी भी होता है कि चार प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है अगर बता देरा है कि वह कहां बताना कि वैसल कि पाई जाती है उसका मतलब आपको समझने नहीं कि क्यों कि आए जाते हैं इंट रहे होता है कि तो यहाँ परक्षभ ना पाए जाता है शीव ट्यूप में या अंगर होता है हम आगे देखेंगे लेकिन अफवाद शुरूप के शीव ट्यूब पाय जाता है , लेकिन अपवाद श्वरूत कुछ टेरिटो फाइटा एससे होते हैं इससे होते हैं इससे इनमें सीव ट्यूब ही पाय जाता तो उनका आपको नाम याद रखना है तो इक्वीसिटम की दो इस्पसीज है दोनों नहीं पाजाता है और व क्या है और यार होने चाहिए एक एक वी सिटम अर्विंस है और एक वी सिटम जीटम है एक वी सिटम गिगांटियम करते हैं गिगांटियम त्यक्ज यह दो इसपशीज का नाम आपको यार लखना है अब आते हैं इसमें रेप्रोडक्शन के बारे में देखे रिप्रड़क्शन तो हमें व्रायफ आईड़ा में विधाला हipples के लिए क्या होता है इस्पोर जिजरूरी होता है sexual reproduction ही यहां क्या अवल होता है और sexual reproduction के लिए क्या होगा sport बनेगा और sport कहां बनेगे इस्पोर इंजिया के अंदर बनेगे तो sexual reproduction कैसे होगा इस्पोर के द्वारा होगा यह इस्पोर कहां बनेंगे इस्पोरिंजिया की अंदर बनेंगे तो यहां पर एक नया सब्द आ गया क्या इस्पोरिंजिया अभी तक क्या होता इस्पोरिंजिया का सब्द इस्पोरिंजिया नहीं आता था इस्पोर कहा बनेंगे इस्पोरिंजिया के अंदर बनेंगे अभी तख हम ब्राय फाइटा देखा था तो ब्राय फाइटा में हमने देखा था कि जो इस्पोर फाइटा होता था वो तीन भागों वे डिवाइड होता था food, capsule और सीटा कैपसूल के अंदर ही क्या बनता था इस पोर बनता था लेकिन यहां इस पोर कहां बनेगा इस पुरेंजिया के अंदर बनेगा और यह इस पुरेंजिया होगी कहां यह लीफ के विंटरल सर्फेस पे होगी इस पुरेंजिया कहां होगी लीफ के विंटरल सर्फेस पे होगी अब विंटरल सर्फेस का मतलब क्या है कि यह प्लांट है प्लांट पे क्या लगी होगी लीफ लगी होगी यह लीफ का क्या होगा यह अपर सर्फेस हो गए तो लीफ की अपर सर्फेस को हम क्या करते हैं इनलाइट को केपचर करने के लिए ताकि further संसेघ्र और यूपर सर्फेस है नीशे की तरफ इसे तरफ स्परंजिया लागए तो इतना आपको समझ में आ गया है इसी हहा कि Χण कहा होते हैं bosal स्पोर अब इसी प्रकार बने प्रकार चैनल स्पोर इस स्पोर स्पोर बने के अंदर क्या बनेगा इस प्रकार बने थीä स्पोर स्पोर when he met मेल प्रांट में बनेगा उसपोर, और मेगा इस्पोर नेक। यह मेल में स्पोर 같 मैज़े मेल दिक्पोर दो प्रकार के वागए मैकरो एक इस पोर यह उवन्य जाएंगी इसपोरिंग फिल नाम देते हैं तो जिस लीफो में दो फिल नाम देते हैं तो जिस लीफ क्या बनता है तहीं होए तो नहीं लगिव देगे यह को हम क्या नाम देगे स्पो्रोफिल अब देखिए तब इस-व प्र करत और हो जाए कि इसमें मायकोश्पोर्णिया और यहां तक यहां तक आपको समझने आ रहा होगा कि इस्पйरंजिया क्या होती है दो प्रकार्टि यह घुए है और मेगा plaint दिसक sofort और इस ही अधार के बजाएगा इस पॉरोस्पोरोफिल बीदोपर का बजाएगा या नि italy या वह लिफ जिसकी वेंटर शर्चर्वक्रा लगी माइक्रोफॉरंजिया लगी है तो उसको हम क्या कहेंगे माइक्रोफॉरोफिल कहेंगे माइक्रो इस्पोरो फिल कहेंगे उसी प्रकार जिस पे क्या लगा है मेगा लगा है तो इसको क्या कहेंगे मेगा इस्पोरो फिल कहेंगे थीछ तो इसकोरिय और मैक्रोस्पोर ओटी है जो माइक्रोस्पोरो फिल होती है इस पर माईक्रोस्पोर अगी मक्रोस्पोर बनते हैं मेगा использ जगे हैं.. ona situação उफनलस पेपअ कैसे होती है.. प्रफणे आपन अगरे बार पुछा गया था'd आखा.. की ढिए स्कोम में इस्पोरेंजिया की देवलप्मेंट कैसा होता है.. table- Above, the progen- तरी केंए 1 दूसरी तरीकें서 भी होता है.. यूज स्पोरेंजिय होता है.. होते हैं यह हुआ हैं दोनों तरीका ह्युजह होता है तो यहां बताएंगे Do this both दोनों तरिकें होंगे Development of Sporengia Development of Sporengia क्यों होता है U Sporengia भी होता है और Leptos Sporengia भी होता है U Sporengia U Sporengia भी होता है और Leptos Sporengia भी होता है अब इनका मतलब क्या है इनका मतलब ही समझ देए यहनि जब इस पोरेंगिया का डेवलप जो हो Group of the Cell से हो तब उससे हम कहते है U Sporengia Group of Cell और जब इस पोरेंगिया का Development किस से हो केवल सिंगर सेल से हो तो इसको हम क्या कहेंगे Leptos Sporengia कहेंगे तो आई को फिरना आपको समझ में आगे होगा Development of Sporengia देखिए हमने क्या मताया कि Spore क्या होते है दो प्रकार की होते है तो लेकिन हर इस्प्रिसीज में क्या होंगे दो प्रकार की Spore नहीं बनेंगे कुछ में क्या होंगे एक ही प्रकार की Spore बनेंगे तो वहाँ हम उसको क्या देंगे Microspore और Megaspore का नाम नहीं देंगे जिनमें दो प्रकार की बनेंगे Microspore के होते है छोटे होते हैं और जबकि Megaspore के होते है बड़े होते हैं तो वहां पर हम दो नाम देदेंगे, और ग्रूप आप इस पुरंजिया को हम क्या करते हैं सोरस कहते हैं ये भी एक चीज़ रखे ग्रूप आप इस पुरंजिया को हम क्या करते हैं सोरस कहते हैं इस पुरंजिया कहां प्रजेंट होते हैं ग्रूप में प्रजेंट होते हैं उसको सोरस कहते हैं और ग्रूप आप स सोरस है तो उनको हम क्या कहेंगे सोराई कहेंगे अब देखिए यह जो सोरस होता है यह क्या होता है यह तीन प्रकार का होता है इसमें से एक प्रकार के वह एगरी बात पूछा गया था तो आए इसको भी डिसक्स कर लेते हैं कि सोरस क्या होते हैं तीन प्रकार के होते हैं पहल हुआ सिम्पल स्पूरस का मतलब क्या होगा कि सिर्फ इस प्रेंजिया होंगे सभी एक साथ में रोंगे यानि all इस्पुरेंजिया grow and mature at the same time यानि जितने भी क्या होंगे सुरस में इस्पुरेंजिया होंगे सभी एक साथ डिवलप होंगे सभी एक साथ मिच्वर होंगे दूसरा होता है graduate टाइप दूसरा होता है graduate सोरस अब graduate सोरस में होता है कि वह सोरस जो कहां इस्थित है center वह पहले पाल सीथ हो जाएगा और जो periphery किनारे पी है तो बाद में पाल सुन ऑगा तो यहां पर इस्पूरंजिया जोन सेंट रिफिरी मेडान नारे में ने बाद सब़ान सेंटर पर सतरूसर नृड में जांगे शोडऄ से बनाने हैं तोट इस निए ने हमेंस परेंच हैं and so just उनी यहां पर क्या होगा यहां पर इसपोर भी बन जाएंगी क्या है में मствомलत इसको देगा हुआ Lösung जो जब प्रिय खेंगी के खेंगे से रहे हैं चीफि के का जाता है यह मुई स recipient कहा यह थी कुए PS तीसरे प्रकार का होता है मिक्स्ट इस्ट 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 इ किसमें सिंपल पाए जाता है और किसमें ग्रेजुएल पाए जाता है ये पिछली बार पिजली में उच्छा गया जाता है तो सिंपल का आपको याद रखना है एक आपको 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 और रिंगत ग्राइजुएतु DR मइत ब engraphनाै को एक मालसीलिय याद में जाई है कि एक में सारीस्य गुशक्तय इस सैंसे ग्र्वना में लिक्राइब जाए लिकूशन गर्वें कि याद रखना है तो इसमें कैसे पाई जाता है मिश्ट सुरस पाई जाता है और पॉडियम भी तीन ही सही है तेरियम टेरिस मार्सिलिया साइथिया और फयोगलोसा और गोट्राइथियम यह इतना यहांपल आपको याद रखना है तो इसका हम next point दिखते हैं तो यहां तक आपको इस पुरेंजिया के वाले में समझ भी आ गया इस पुरेंजिया के अंदर क्या बनेंगे स्पोर बनेंगे और स्पोर से क्या जैमिनेट होते हैं आपने बताया था कि स्पोर से क्या बनेगा स्पोर कैसे होते हैं है और हैपलाइड होते हैं और हैपलाइड जब किसी समझना को बनाती है तो इसको हम कहते हैं गैमिटो फाइट कहते हैं अब यह स्पोर क्या होगा जैमि गैमेटो फिटिक प्लांट बनाएगा देखिए अब इसका जो गैमेटो फिटिक प्लांट है वो कैसा होगा होगा और हट सेब होगा और हैएं लोगा अब देखिए इसप्पोर्स क्या बन गया है कि बन गया अब होगा हूँ होता है हमने बताए है की दिएंटां का का मुथा निर मार्ण करना तो यहां पर क्या बनेंगे इसी तरह से इस लब प्राईप साइक सब्सक्राइब कहां से कर देंगे और हम सबसे पहले हम क्या देखेंगी इस प्रेंजिया की अलग ऑब अलग तरीके से वहां शुरूओं अगसे होता सेख्स औरगन को अन्थ्रेडिया कहते हैं तो यहां और आची गुनिया में कोई बेसिक अंतर नहीं यहां दोनों भी क्या है एक ही जैसे एंथ्रेडिया और आची गुनिया फिर देखिए इस्पिसीज हमने क्या बता है कुछ ऐसी इस्पिसीज होंगी जो होमोइस्पोरस होंगी यह जिन में क्या होंगे एक ही प्रकार के जिन में क्या होते हैं एक ही प्रकार की स्पूर बनते हैं जो खो को इसल वह सोती है। वो हमेशा कैसी होती है देगे इसका मत्रव सुनुची है। कि हमने इसा प्लान्ट होती है। है हमने इसलिग गेंटो क्या यह विध प्लांट दो तो यह gametiophytic plant हमेरीषा कैसे होगा? Monoceus होगा Monoceus का मतलब है कि इसमें इसम्में क्या होगा मेल और female सेक्स औरगन होगी समझनागा और इसलिवाल है? जो species है? स्थनिव विच भूग और जो species है? है है । स्थनिवाल होगी nestle कि उसमें ओर स्वीसार लगे वजी खींगी ऐ होनके वांके यह क्यां अबका है उसमें मेल और फीमेल पार्थ क्या होगी अलब सलस्वछ वह में शेएव क्यों से अधस्थ goods uhukyu क्यों कष्थ गरे मुल्ट साथ है यहां हिंगे तो यहां आपको समझ में आ गया कि क्या होता है यहां पर क्या होंगे प्रटी लाइडेशन के अंदर बनेगा और आट्सी गूनिया कहा है जो गयम्मटफितिक प्लांट है उसी के ऊपर किया होता उसी में या तो embedded रहते है आच्ची बुनिया या तो project रहता है जैसे ये थैलस है थैलस हमें पताया कैसा रहेगा? समवट hard save रहेगा ठीक इस तरीके से तो ये ही पर क्या बनेंगी आच्ची बुनिया बनेंगी? अब ये आच्ची बुनिया जो होती है तो ये थैलस में क्या होती है, embedded भी रह सकती है, या थैलस के उपर निकली भी रह सकती है, इसी में क्या होगा, कि अंड कोसिका होगा, इसी अंड कोसिका से क्या हो जाएगा, जाइगोड बन जाएगा, अब यही जाइगोड क्या होगा, डीवाइड होगा, यही जाइगोड ड बन रहा है स्कोरोफाइड कुछ समय तक तो इस गैमिटोफाइड से भोजन लेगा लेकिन जब वेल डेवलाफ हो जाएगा तो भोजन लेना बंद हो जाएगा क्योंकि अभी कहा जाएगोट एक सेल है तो उसको मल्टी इंब्रीयो बनाना है तो भोजन कहा लेगा गैमिटोफ सीर्फ हो देवल्फ देवलाफ किमन विल रहा है जब तक निर्माण होता है तब तक भोजन लेता है फिर इस इंब्रीयो कर बन जाएगा हमारा इक प्लांत भोजन बन जाएगा तो प्लांतबोन प्लांत बना लेता है उन्पडा-व्यों-खश्ब्री आल रहीं क्या прирdo rays वि और यह इस्पोरोफाइट प्लांट कहां बनेगा इसी जो गैमिटोफाइट प्लांट है उसी के ऊपर ही बनेगा तो अब यहां पर क्या हो जाएगा इस्टेम आएगा यहां पर लीफ आएगी फिर लीफ पर क्या बनेंगी इस्पोर बनेगी इस्पोर से गैमिटोफाइट ब मतलब यह वां ज्यादा समय के लिए नहीं रहता है तो चिछ आपाइब की बना देना और अजी ऑगनिया में अंड कोषका होती है जिसके फटिलाजिशन की बाद जैगवॉड बन जाता है जैगवॉड बन जाता है और इंवरियो से इस पॉरफिटिक प्लांट बन जाता है तो यहां तक हमने देखा कि कैसे लाइव साइकल पोप करेंगी एक है करेक्ट वहां रूट सेंग नहीं पाया जाता लेकिन जो Two- Scoop प्लांट बन रहे प्लाइब है इस पूरोफाइट और सब्सक्राइब दोनों डूसरे से देखने में अलग है दोनों मार्फुलोजिकली डिस्टिंक है तो ऐसी अलटरनेशन को हम कहते है हेट्रोमार्फिक अलटरनेशन अब जनरेशन तो अगर पुछा जब टेरी डो फाल्ता में अल्टरनेशन आफ जनरेशन कैसा होता है तो आप बताएंगे हेटरोमार्फिक होता है हेटरोमार्फिक अल्टरनेशन आफ जनरेशन होता है हेटरोमार्फिक अल्टरनेशन आफ जनरेशन होता है हेटरोमार्फिक अल्टरनेशन आप जनरेशन का मतलब के होता है तो अल्टरनेशन आप जनरेशन का मतलब हमने बताया कि जब दो जनरेशन एक दूसरे के बाद आती है तो उसी को कहा जाता है अल्टरनेशन आप जनरेशन दो जनरेशन कौनसी इस्पोरोफिटिक जनरेशन औ यई तक हैं तक आपको समझ में आगे हैं अब इसके बाद हम क्या देखेंगे टेरिड्वीटा का कमप्रीजन करेंगे किसे करेंगे raio fata से करेंगी और gymno sperm से करेंगी gymno sperm तेरीटव फैटा मीं क्या similarity होती है और दोनों मी क्या अंतर होता है इसके साथ साथ हम tarido fata और bərao fata के भी similarity देखेंगे और dissimilarity देखेंगे तो friends अगर tarido fata आपको ऐच्छे से समझ में आ गया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देजी और मेरे चैनल को सेक्सक्राब कर देजी थैंक यू सो मज